प्यारे भक्तगण, आज हम भगवत गीता के पाँचवें अध्याय के बारे में पढ़ेंगे। तो पाँचवें अध्याय में भगवान काम का त्याग और भक्ति में काम, ये दोनों चीज़ों के बीच में अंतर क्या है और किस प्रकार से हम भगवान के पास जा सकते हैं, ये बताते हैं। तो भगवान ये कह रहे हैं कि किसी की चीज़ पर आपको ना तो नफरत करना है और ना ही उसकी गतिविधियों पर फल चाहना है, क्योंकि अक्सर ऐसे होता है कि हम कोई काम करते हैं तो उसका परिणाम हम भुगतना चाहते हैं। तो भगवान ये कह रहे हैं कि भक्ति सेवा में उलझने वाली जो काम है वो करो, जिस काम से आपकी भक्ति बढ़ती है वो काम करो, वैसा काम करो। तो और श्लोक सात से ग्यारह तक भगवान ये कहते हैं कि भक्ति में काम करता है, ऐसा एक आत्मा जो योगी है वो भक्ति में काम करता है, वास्तव में कुछ भी नहीं करता है, क्योंकि वो जब भक्ति में कोई काम कर रहा है ना तो उससे कोई कर्म नहीं उत्पन्न होती है। तो कुकरी के बिना ड्यूटी, माने कोई फल की आशा के बिना आप अपनी ड्यूटी करते जाओ। अक्सर ऐसा होता है कि हम काम करते हैं तो कोई फल परिणाम को प्राप्त करने के लिए करते हैं, तो ये परिणाम को आत्मसमर्पण करना चाहिए। तो ये परिणाम को आप भगवान के चरणों में दे देना चाहिए। मान लो आप कोई काम कर रहे हो, उसमें आपका बहुत मुनाफा हुआ है, तो उस परिणाम को भगवान के चरणों में अर्पित करना चाहिए। वैसे तो पूरा तो आप कर नहीं पाओगे क्योंकि आपको भी जीना है, तो कुछ ना कुछ प्रतिशत दे देना चाहिए, पाँच दस पंद्रह प्रतिशत दे दो भगवान के चरणों में। तो इससे क्या हो जाता है ना, आपकी जो उद्देश्य है उसका शुद्धिकरण, उसका शुद्धिकरण यानी उसका प्यूरिफिकेशन, अंग्रेजी में प्यूरिफिकेशन कहते हैं, वो हो जाता है। और उसके बाद भगवान कृष्ण बारहवीं श्लोक से चौदहवें श्लोक तक ये बताते हैं कि अत्याभिचारी शांति का रहस्य, माने अंग्रेजी में जिसे कहते हैं हम लोग अनअडल्ट्रेटेड, माने प्योरिटी के साथ। शांति में भी प्योर प्योर शांति होती है और बगैर प्योरिटी की भी शांति होती है। तो यदि कृष्ण को सभी गतिविधियों का परिणाम प्रदान करते हैं तभी कोई कर्म हमारे पास निकट में नहीं आएगा। तो भगवान ये भी कह रहे हैं कि ना तो काम करना है और ना ही काम से भागना है अपने को। तो काम ऐसे होने चाहिए कि वो जिससे आपको ज़्यादा कर्म ना उत्पन्न हो। और वैसे भगवान की काम करने से इस अध्याय में भगवान का काम का वर्णन हुआ है। जैसे भगवान का काम आप करेंगे ना, उससे कोई कर्म उत्पन्न नहीं होता।
भौतिक प्रकृति प्रकृति में ना ये जो साधना द्वारा अधिनियमित, माने ये जो साधना के साथ ये तीनों गुणों के अतीत आपको होना चाहिए। और उसके बाद भगवान पंद्रह से सत्रह श्लोक तक भगवान ये कह रहे हैं कि ना किसी को मैं पापी कहता हूँ, ना किसी को पुण्य कहता हूँ, ना किसी की पाप मैं लेता हूँ, ना पवित्र गतिविधियों को मैं नहीं लेता हूँ, नहीं मानता हूँ। ये ज्ञान से सब कुछ चल रहा है, इसीलिए इस ज्ञान को प्राप्ति करना बहुत आवश्यक है। तो इस चौथे अध्याय में हम लोगों ने ज्ञान,
One moment. Sorry, I didn't quite catch that.
तो चौथे अध्याय में हम लोगों ने ज्ञान योग पढ़ा था। तो और अभी हम लोग कृष्ण कर्म के बारे में पढ़ रहे हैं और छठा अध्याय में हम पढ़ेंगे ध्यान योग, जिससे हम ध्यान से भगवान के करीब आ सकते हैं। तो भगवान यहाँ कह रहे हैं कि ज्ञान से सब कुछ पता चल जाता है, नॉलेज से सब कुछ पता चल जाता है। बुद्धि, मन, विश्वास और शरण सभी कृष्ण में तय करना चाहिए अपने को। जैसे आज हमारी बुद्धि कुछ चीज़ों में है, आधुनिक यंत्र शंत्र के मार्ग में हम चल रहे हैं, कंप्यूटर के मार्ग में हम चल रहे हैं, तो उस बुद्धि को भगवान के प्रति लगाना चाहिए, मन को भगवान के प्रति लगाना चाहिए और विश्वास को भगवान के प्रति मोड़ना चाहिए और अंत में हमारी शरण भी भगवान के प्रति होने चाहिए। आज हम लोग शरण किसी देशभक्ति में, किसी राजनीति में, पैसे कमाने में लगाते हैं, तो वो भगवान के पद कमलों में, चरणों में रखना चाहिए। और 18 से लेके 21 तक भगवान ये कह रहे हैं कि समदर्शी होने चाहिए अपने को। समदर्शी माने आप कोई राजा हो या रंक, राजा को देख लिया तो एक ही तरह से बर्ताव होना चाहिए, और कोई गरीब आदमी को देख लिया आपने तो बर्ताव तो एक ही तरह का होना चाहिए दोनों दिशाओं में। सो ये अतिक्रमण, अतिक्रमण माने किसी किसी एक चीज के प्रति हमारी ध्यान नहीं होनी चाहिए, सबको समदर्शी, सबको भगवान के पुत्र के भांति हमें देखना चाहिए। और जब हम ऐसे देखेंगे ना तो कोई खुशी भी नहीं होगी और कोई विलाप ना होगा। जब हम खुशी और विलाप से अतीत हो जाते हैं तभी भक्ति का उत्पन्न होता है। सो ऐसे सर्वोच्च पर ध्यान माने ये जो भगवान है वो सबसे उच्च उच्च है, सबसे ऊंचे है, तो ऐसे सर्वोच्च पर ध्यान करना चाहिए, केंद्रित करना चाहिए और भीतर ही आनंद प्राप्त करना चाहिए। वैसे तो आनंद तो हमारे भीतर ही होता है, आनंद कभी बाहर नहीं होता है। जैसे आपने नई गाड़ी खरीद ली, उससे आनंद एक दिन दो दिन का होगा, उसके बाद फिर वो रूटीन हो जाता है।
तो आनंद तो हमारे मन के भीतर ही होता है। फिर भगवान 22 से लेकर 24 तक ये पढ़ाते हैं हमको, दुख के क्या स्तोत्र हैं, माने क्या सोर्सेस हैं। जब हमारी ये जो भौतिक इंद्रियाँ हैं ना, ये इंद्रियों की जो चीज़ है, जैसे आँख है, आँख का चीज़ है, कोई कंप्यूटर है, कोई गाड़ी है, कोई आईपैड है, जब हम लोग ये इंद्रियों को ना वो चीज़ों पर केंद्रित करते हैं, तभी हमारी इंद्रिय हमारे कंट्रोल से बाहर चले जाते हैं। तो ये भौतिक इंद्रिय जो है ना, ये बहुत आग्रह करते हैं, मुझे ये चाहिए, वो चाहिए, मुझे ये खाना चाहिए, मुझे वो फ़िल्म देखनी चाहिए, मुझे ये गाना सुनना चाहिए। तो इससे क्या हो जाता है कि ये आग्रह के वजह से हमारी आ, ये जो मन की जो शांति है वो चली जाती है। तो इच्छा और क्रोध से के बल से जाँच करना चाहिए, ये क्या इच्छा है मेरी, मेरी इच्छा है भगवान की संतुष्टि, आ, तो मैं ये गलत काम तो कभी नहीं करूँगा। और भगवान ये दोहरा रहे हैं दोबारा कि योगी के भीतर ही खुशी है, खुशी बाहर नहीं है, योगी के मन के अंदर है। वैसे परम आत्मा भी हमारे मन के अंदर ही है, आत्मा भी है और परम आत्मा दोनों हमारे भीतर है। और परमात्मा हमको हर रोज देख रहे हैं, हमारी जाँच कर रहे हैं। 25 से लेकर 26 श्लोक तक भगवान ये कह रहे हैं कि संदेह से उत्पन्न होने वाली ये धव धव से हमको ऊपर बढ़ना चाहिए। हमारे बहुत संदेह होता है, ये संदेह से हमको ऊपर उठना चाहिए। सभी जीवित प्राणों प्राणियों के कल्याण के लिए कार्य करना चाहिए। ऐसा जो जीव सभी जीवों के कार्य आ, कल्याण के लिए कार्य कर रहा है, तो वो भगवान का भगवान की नजर उन पर पड़ जाती है। और क्रोध, भौतिक इच्छाओं से मुक्त होना चाहिए। तो ये लक्षण बता रहे हैं भगवान, जो योगी है, सर्वोच्च योगी, उनके लक्षण ये है, वो संदेह से ऊपर उठ जाते हैं, वो शास्त्रों के माध्यम से इस दुनिया को देखने लगते हैं और सभी जीवित प्राणियों के कल्याण के लिए कार्य करने लगते हैं और क्रोध और भौतिक इच्छाओं से मुक्त हो जाते हैं और ऐसी ये पूर्णता हमारी परफेक्शन के लिए ये प्रयास करने लगते हैं। और 27 से लेकर 28 तक भगवान मुक्ति के सूत्र बताते हैं। सभी बाह्य भाव वस्तुओं को बंद करना और आवक और जावक सांस को निलंबित करना। जैसे हम लोग सांस अंदर लेते हैं, आवक, और जावक माने जब हम लोग सांस बाहर लेते हैं, इसका निलंबित करना चाहिए। करने से ना एक तरह की मन की स्थिरता पैदा हो जाती है और मन इंद्रियों और बुद्धि को नियंत्रित करना चाहिए।
इच्छा, भय और क्रोध से मुक्त हो जाता है ऐसा योगी। तो इच्छा से भी मुक्त हो जाता है, भय से भी मुक्त हो जाता है और क्रोध से भी मुक्त हो जाता है। तो ये निश्चित रूप से मुक्त हो जाता है। जब हम इच्छा, भय और क्रोध से ऊपर उठते हैं तो हम भगवान कह रहे हैं कि निश्चित रूप से हम मुक्त हो जाएँगे। और अंत में उनतीस श्लोक में भगवान शांति सूत्र बताते हैं। वो कह रहे हैं कि मेरी जो पूर्ण चेतना, मेरी आपकी सारी चेतना मुझ पर रखो और मुझे जानने के सभी बलिदान और तपस्या का परम लाभार्थ रखो। बलिदान माने सैक्रिफाइस और तपस्या ऑस्टेरिटी करो मेरे प्रति। और सभी ग्रहों और देवताओं के परम प्रभु, ये तय कर लो कि अपने मन में कि सभी ग्रहों और देवताओं के परम प्रभु है भगवान कृष्ण। और सभी जीवित संस्थाओं के परोपकारी और शुभचिंतक मैं हूँ। ये चार चीज जब आप जान जाओगे ना तो मन की शांति खुद ब खुद हो जाएगी। मन की शांति यूनाइटेड नेशंस जैसे मान लो, जब वर्ल्ड वार टू खत्म हुई, दुनिया की विश्व लड़ाई जो खत्म हुई, तो उसके बाद यूनाइटेड नेशंस का संस्थापक हुआ, स्थापना हुआ। और ये हैरानी की बात है कि यूनाइटेड नेशन के होते हुए दुनिया में और देश होने लगे। एक देश युगोस्लाविया बन गया, छह देश, भारत बन गया, पाकिस्तान, बांग्लादेश और भारत। तो यूनाइटेड नेशन के बजाय डिवाइडेड नेशन हो गया और देश बढ़ रहे हैं और एक दूसरे से लड़ने लग रहे हैं। सो ये जो शांति है ये हमारी भौतिक टेक्निक से वो बनती नहीं है, केवल तभी बनेगी जब हमको पूरी तरह से मन में ये विश्वास हो जाता है कि पूर्ण चेतना भगवान के प्रति रखना चाहिए और सारे बलिदान और तपस्या का परम लक्ष्य है भगवान, और सभी ग्रहों और देवताओं के परम प्रभु है भगवान श्री कृष्ण, और सभी जीवित संस्थाओं और परोपकारी और शुभचिंतक है भगवान श्री कृष्ण। जब हमारे मन में ये पूरी तरह से स्थापना हो जाती है तभी हमारे मन में पूरी तरह से शांति बनती है। फिर मिलेंगे हम छठे अध्याय में। हरे कृष्ण।